से हम कुछ अच्छा चीज़ दे, देखते हैं तो उसको भोजन करने का इच्छा होता है, कि कहीं किसी के पास कुछ अच्छा चीज़ देखते हैं तो उसको व्यवहार करने का इच्छा होता है। इस तरह से जब हम आचार्य के मुख से इन वाणियों को सुनते हैं तो हमारे मन में भी ऐसे भक्ति करने का इच्छा प्रकट हो जाता है। Srila Bhaktisiddhanta सरस्वती ठाकुर को एक बार एक पत्रकार ने पूछा है कि आप अपने आप को गौड़ीय वैष्णव क्यों कहते हैं? तो Bhaktisiddhanta सरस्वती ठाकुर ने तीन, उसके उत्तर में तीन चीज़ कहा था कि वास्तव में जो भगवान विष्णु के उपासना करते हैं उनको वैष्णव कहा जाता है, और जो Krishna का उपासना करते हैं उनको कार्ष्ण्य कहा जाता है। Vrindavan में बहुत प्रसिद्ध है उनकी संप्रदाय। लेकिन जो श्रीमती राधारानी की उपासना करते हैं उनको गौड़ीय कहा जाता है। तो इसमें से हम समझ सकते हैं कि जो तिथि आ रहा है राधाष्टमी तिथि, उसकी महात्म्य कितना है और कितनी गंभीरता से हमें ये उत्सव में भाग लेना चाहिए। तो आचार्य चरण कहते हैं कि ये राधा रानी, Radha शब्द जो है, ये शब्द ही भगवान Krishna कहते हैं मेरा मन को आकर्षित कर लेता है और मेरे को बाध्य करता है। विशेष करके Radha रस सुधानिधि में आचार्य चरण बहुत सुंदर ही वर्णन करते हैं कि ये जो राधा रानी का नाम है और ये जो Vrindavan धाम है ये क्या है, क्योंकि इसी भूमि पे हम बैठ के उनके प्राकट्य तिथि या उनकी मंगलमय वाणी को सुन रहे हैं। तो आचार्य चरण बोलते हैं, Radha करावचित पल्लव वल्लरी के, Radha पदांक विलसन मधुर स्थली के, Radha यशो मुखर मत्त खगावली के, Radha बिहार विपिने रमताम मनो में। ये जो भूमि है, इस भूमि में ये भूमि का कण कण ही श्री जी का नाम का उद्घोष करता है। यहाँ के वृक्ष, लता, पशु, पक्षी सब जहाँ सब इनका गुंजार करते हैं। एक आचार्य इस, इस, इस श्लोक के ऊपर टीका लिखे हैं और वो वर्णन करते हैं कि जिस राज्य में रहना होता है उस राज, राजा का जयगान करना पड़ता है, नहीं तो राजा आपको रहने नहीं देगा। और ये Vrindavan की अधीश्वरी श्रीमती राधारानी है। तो आचार्य चरण बोलते हैं कि इसीलिए यहाँ के पशु पक्षी कीट पतंग सब ही Radha नाम का गुंजार करते हैं। और यहाँ तक कि Srila रघुनाथ Das Goswami ने अपने विलाप कुसुमांजलि में लिखा है कि भगवान Krishna भी जब विरह व्यथुर होते हैं तो वो भी Radha नाम का कीर्तन करते हैं। तो कहने का भाव ये है कि श्री जी जो है उनके अंदर भगवान Krishna कहते हैं कि व्यक्ति किसके प्रति आकर्षित होता है, जिससे उसका गुण अधिक हो, जिसके, जिसका गुण उससे ज़्यादा हो, वो गुणों के प्रति आकृष्ट होता है। लेकिन भगवान कहते हैं मुझसे श्रेष्ठ कौन है, मुझसे श्रेष्ठ तो इस जगत में कोई है नहीं, तो मैं किसके प्रति आकर्षित होऊंगा? सारा जगत मुझ पे आकर्षित होता है, लेकिन भगवान Krishna, Krishna कहते हैं कि Radha नाम सुनते ही मैं आकर्षित होता हूँ। इसीलिए श्री जी का जो गंभीर उनका जो व्यक्तित्व है, जो भाव है, वो हम समझ सकते हैं इस प्रसंग से। तो Chaitanya चरितामृत के अंत लीला में एक बहुत ही सुंदर भाव है और श्री Chaitanya महाप्रभु इसको स्वरूप दामोदर और राय रामानंद जी के साथ गंभीरा के गंभीर प्रकोष्ठ के अंदर महाप्रभु भाव गदगद होके ये श्लोक को आस्वादन किए हैं। और ये शिक्षाष्टकम का ही श्लोक है और ये श्री जी का ही उद्गार है। श्री जी के जो शब्द हैं, श्रीमन महाप्रभु ने गंभीरा में ये भाव को आस्वादन किया है। महाराज श्री कहते हैं कि वास्तव में एक बार क्या हुआ, जब Radha रानी जो है भगवान के विरह में थे और इतना विरह Radha रानी को आता था कि Radha रानी सो भी अपनी सो नहीं पाते थे और यहाँ तक कि अपनी पलकें भी उनकी झपकती नहीं थी। तो एक बार उनकी प्राण प्रिया सखी श्री ललिता जी ने कहा है, देखो सखी, अगर आपको इतना विरह होता है तो अब आप Krishna को भूल क्यों नहीं जाते? भूल जाने से तो आपको आनंद मिलेगा। ऐसा नहीं कि ललिता सखी बोले कि आप Krishna को भूल जाओ, लेकिन ये जो विरह है कभी-कभी जो सखी के प्रति, प्रियजनों के प्रति जो अत्यधिक प्रीति के कारण ललिता जी ने ये वाक्य बोला, तो उसी समय Radha रानी के मुखारविंद से ये श्लोक आया जिसको श्रीमन महाप्रभु ने अपने शिक्षाष्टक में लिया है। और आज हम उसी श्लोक का भाव को कविराज Goswami के भाव के अनुसार और महाप्रभु ने जैसे आस्वादन किया है स्वरूप दामोदर और राय रामानंद के साथ, ये पवित्र राधाष्टमी के उपलक्ष्य इसी श्लोक का ही हम आस्वादन करेंगे। आश्लिष्य वा पादरतां पिनष्टु मां मदर्शनात् मर्महतां करोतु वा यथा तथा वा विदधातु लंपटो मत्प्राणनाथस्तु स एव नापरः। Prabhupada जी इसके ट्रांसलेशन में लिखते हैं, इसको मेरे पास हिंदी नहीं है, मैं इंग्लिश में पढ़ लेता हूँ। <clears throat> I am a maid servant at the lotus feet of Krishna. He is the embodiment of transcendental happiness and mellows. If he likes, he can tightly embrace me and make me feel oneness with him, or by not giving me his audience. He may corrodure my mind and body. Nevertheless, it is he who is the Lord of my life. तो Radha रानी कहते हैं <clears throat> कि वास्तव में ये इसमें बहुत सारे भाव हैं और कई आचार्यों ने इसमें अपना भाव प्रस्तुत किया है। रास पंचाध्याय में भगवान जब Radha रानी को छोड़ के जाते हैं तो Radha रानी ने ये श्लोक कहा है, <clears throat> हानाथ रमण पृष्ठ क्वासी क्वासी महाभुज दास्यस्ते कृपणा में सख्य दर्शयन सन्निधि। हानाथ रमण पृष्ठ, हे मेरे नाथ, हे मेरे जीवन, हानाथ रमण <clears throat> पृष्ठ, हे प्रियतम, मैं आपकी दासी हूँ। सबसे पहले पहली बार श्री जी ने जो है ये वाक्य कहा। और ये जो इसमें Prabhupada जी एक जगह में एक क्लास में बोल रहे हैं कि यहाँ तक कि ये जो दास्य भाव है ये जीव का स्वरूपगत स्थिति है। जीव भगवान का Das है और जब ये Das दासत्व को भूलता है, और Prabhupada जी बोलते हैं जब वो प्रभु बनने का इच्छा करता है तभी वो बंधन में पड़ता है, तभी उसके जीवन में समस्या आती है। तो यहाँ तक कि Radha रानी भी बोलती हैं, जिनको भगवान अपनी अधीश्वरी बोलते हैं, प्रिया जी बोलते हैं, बहुत ही सम्मान देते हैं, वो Radha रानी बोलते हैं कि मैं Krishna का दासी हूँ। तो <clears throat> तो जब ललिता जी ने बोला कि आप प्रियतम को छोड़ दो, तो Radha रानी बोलती हैं कि मैं उनकी दासी हूँ, लेकिन वो मुझको अपने मुझे बड़ा मानते हैं, मुझको श्रेष्ठ मानते हैं। कविराज Goswami एक पयार में लिखते हैं, प्रभु मोरे कांता करी कहे मोरे प्राणी प्राणेश्वरी मोर है दासी अभिमान। वही श्लोक का, Bhagavad का श्लोक का यह पयार का अनुवाद है। तो श्री जी बोलते हैं कि प्रभु बोलते हैं कि मैं उनके जीवन हूँ और मैं उनके प्राण प्राण का भी प्राण हूँ, लेकिन मेरा जो भाव है मैं उनकी दासी हूँ। तो Radha रानी बोलते हैं कि मैं उनकी दासी हूँ और चाहे वो मुझको आलिंगन करे, चाहे वो मुझको सम्मान दे, या फिर अपने पैरों से ठुकरा दे, पिनष्टुमा, मेरे को पैर से पीस डाले, तो <clears throat> यथा तथा वा विदधातु, या फिर मेरे सामने जो दूसरे पक्ष की गोपियां हैं जैसे चंद्रावली आदि, उनको उनके साथ वो विहार करे, उन उनका गुणगान करे, लेकिन हे सखी कुछ भी हो वो मेरे प्राणों के प्राण हैं, वो मेरे प्रियतम हैं। तो इस भाव को महाप्रभु ने जो आस्वादन किया है उसी को आज हम कुछ प्रयास करेंगे श्रवण कीर्तन करने का, क्योंकि ये जो भाव है ये भाव तो जीव के पक्ष में संभव नहीं है, जीव कभी ये स्थिति को प्राप्त नहीं कर सकता है। लेकिन इसके सुनने से Prabhupada जी एक बताते हैं कि दसम स्कंद के जो ये जो चरित्र हैं ये आत्माराम के आस्वादन के विषय है, लेकिन इसको सुनने से भगवान के प्रति जो एक इच्छा रहित जो सेवा करने का भाव है वो उदय हो जाता है। अंतर में एक अभिलाषा उत्पन्न होते है, ग्रीड, Prabhupada बोलते हैं एक लोभ उत्पन्न होता है भगवान के प्रति, कब हमारा ये मन हो। और महाराज श्री कहते हैं जब कोई ये चरित्र सब सुनता है तो उसके मन में भी आ जाता है कब हम भगवान के पुत्र, भगवान को पुत्र भाव से, भगवान को अपना प्रियतम के भाव से, कब हम भगवान को अपने सखा भाव से हम भजन करेंगे।
तो महाप्रभु इस श्लोक का आस्वादन करते हैं कि <clears throat> कांता सेवा सुखपुर संगम होते सुमधुर ताते सखी लक्ष्मी ठाकुरानी। तो श्री जी उद्गार करते हैं कि मेरा बात क्या है सखी, मैं आपको क्या बताऊं कि मैं भगवान का संग चाहता हूँ। यहाँ तक कि जो पतिव्रता शिरोमणि है, जो भगवती महालक्ष्मी है, जिनको भगवान ने अपने वक्षों में स्थान दिया है, लेकिन वो भगवती महालक्ष्मी भी हमेशा भगवान के चरणों में दिखी जाती है। कभी महाराज श्री कहते हैं कि कभी लक्ष्मी जी को भगवान आलिंगन करते हुए फोटो किसी ने नहीं देखा होगा, क्योंकि लक्ष्मी जी जो है वो हमेशा भगवान के चरणों में रहते हैं। महाराज श्री <clears throat> एक Bhagavad की श्लोक की टीकाओं का आस्वादन देते हैं कि भक्त जो कहते हैं कि प्रभु देखिए आपका एक दिन लक्ष्मी जी का और हमारा जरूर झगड़ा हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आपने जो है उनका स्थान, उनको वक्ष में स्थान दिया है, लेकिन लक्ष्मी जी देखते हैं कि ये जगह जो सुरक्षित नहीं है, इसलिए चरणों में रहना अच्छा है, क्योंकि सभी भक्त लोग चरणों में आश्रय लेता है, आश्रय लेते हैं। तो लक्ष्मी जी ज़्यादा सुख पाने के लोभ से अपना स्थान को छोड़ के हमारा स्थान आए और ऐसे आए पूरा कब्जा करके रख लिया आपके चरण में, और हमें सेवा ही मौका नहीं मिलता है। इसीलिए कभी ना कभी गुस्सा आ जाएगा तो श्री जी के साथ हमारा झगड़ा हो जाएगा। लेकिन हे प्रियतम, हमें विश्वास है कि आप जब हमारा और श्री जी का झगड़ा होगा, वैसे तो कभी होगा नहीं, लेकिन अगर कभी होगा तो आप जरूर हमारा पक्ष लेंगे, क्योंकि आप भक्त वा जी प्रभु पृथु महाराज का ठीक है, तो तो जरूर आप हमारा पक्ष लेंगे। तो Radha रानी कहते हैं कि लक्ष्मी जी भी भगवान का वक्ष छोड़ के उनका चरण कमल को आश्रय आश्रय करते हैं, तो मैं तो उनकी दासी हूँ। तो ये Radha रानी का जो भाव है, महाप्रभुर भक्त जत वैराग्य प्रधान, तो ये सब जो भाव है ये श्री जी की भाव है। मैंने पहले कहा था कि जितने भी भक्ति के जो हम भाव सुनते हैं वो सब श्री जी की ही भाव है। तो महाप्रभु कहते हैं <clears throat> नारायण हृदय स्थिति तबुपाद सेवाय मति सेवा करे दासी अभिमानी। उनका श्री जी का भाव भी है, वो अपने आप को दासी मानते हैं। यही राधार वचन शुद्ध प्रेम लक्षण आस्वादय श्री गौरा राय। ये Radha रानी के जो भाव है, इनकी जो वचन है, महाप्रभु गंभीरा में इसको आस्वादन कर रहे हैं। तो विशेष करके अगर महाप्रभु ये जगत में ना आते, यदि गौर ना होत तबे की होत केमने धरिताम दे, राधार महिमा वेदे नाही सीमा जगते जाना तके। अगर महाप्रभु नहीं आते तो ये Radha रानी का जो उपासना है, हम जो भाव को आस्वादन करते हैं, ये संभव नहीं होता है, क्योंकि महाप्रभु खुद आके भक्त भाव को अंगीकार करके उन्हीं उन्हीं भाव को भक्त कैसे आस्वादन कर सकता है। और यहाँ तक कि हमारे गौड़ीय आचार्य कहे हैं, जो भाव श्री जी भी आस्वादन नहीं कर पाई हैं, महाप्रभु ने उसको ये जगत में प्रकट करके दिखाया है। ये महाप्रभु, इसीलिए महाप्रभु के अनुगत्य में ये सब चरित्र को सुनना चाहिए। तो इसमें श्री जी जो है एक चरित्र का उदाहरण दिए हैं जो गरुड़ पुराण में है, और <clears throat> जो वास्तव में एक प्रतिष्ठानपुर नगर में एक ब्राह्मण थे जिनका नाम था कौशिक, और उनके पत्नी का नाम था सांडिली। दुर्भाग्यवश जो है कौशिक को कुष्ठ व्याधि हो गया और गलित कुष्ठ हो गया। लेकिन और वो जो उनकी जो पत्नी थी सांडिली, वो एकदम बहुत ही सती नारी थी, पति की जब पूर्ण जब पूर्ण प्राण से वो सेवा करती थी। लेकिन वो एक बार देखी कि उनके पति का मन कुछ खिन्न है, इतने सेवा करने के बाद भी वो संतुष्ट नहीं होते, उनका मन में कुछ चिंता था। तो एक दिन वो पूछी अपने पति से, हे प्रियतम, आप क्यों इतना विषादग्रस्त हैं? आपके मन में क्या है? मेरे सेवा में कोई त्रुटि है क्या? आप क्यों प्रसन्न नहीं हो रहे? तो उनके पत्नी, उनके पति जो है <clears throat> कौशिक, उन्होंने बोला कि ये प्रतिष्ठानपुर में एक वेश्या है, मेरा मन उसके प्रति आकर्षित है और मैं तुमको क्या बताऊं, मुझे उनके साथ मिलने का बहुत इच्छा है, लेकिन मेरा ये जो व्याधि है वो उस कार्य के लिए मेरे को बाधा दे रहे हैं। और सोचिए, ये बात सुनने के बाद आज का समय होता तो डिवोर्स पेपर पूरा कम्प्लीटली रेडी हो जाता। तो आज के समय में ये सब बात जो है सिर्फ सुनने को अच्छा लगता है, ये सब हम कल्पना भी नहीं कर सकते हैं आज के समाज में। और क्या क्या चीज़ आ जाएगा, <laughs> वो मेंस राइट क्या, वो ठीक है, ये समाज में तो नहीं कहना चाहिए ये सब बातें। लेकिन सांडिली जो है वास्तव में मैं एक चरित्र कहूँगा, वास्तव में आज भी ऐसे नारियां हैं। Prabhupada जी कहते हैं कि शुद्ध भक्त हमेशा इस जगत में है, जैसे जो उल्लू है उसको दिन में दिखाई नहीं देता है, उस तरह से जो द्वेषी जन है, <clears throat> जो अपराधी जन है, उनको भक्त दिखाई नहीं देते। तो सांडिली जो है तुरंत ही अपने पति को, पति की इच्छा को पूर्ति करने के लिए उस वेश्या के घर में गई और उसकी सेवा करने लगी। और वो वेश्या सोचने लगी, वेश्याओं का मन कैसा होता है आप जान सकते हैं, लेकिन सांडिली एक ऐसी नारी थी, वेश्या को भी अपनी सेवा से संतुष्ट कर लिया। एक दिन वो वेश्या पूछी, हे बहन, तुम क्यों मेरा इतना सेवा कर रहे हो, क्या उद्देश्य, किस उद्देश्य से आए?
तो सांडिल्य जो है वेश्या के सामने अपना भाव को व्यक्त किया कि मेरे पति को ऐसा कुष्ठ व्याधि हो गया है और वो चाहते हैं आपसे मिलने के लिए। तो ये सुन के तो वेश्या एकदम सहमा गई, कुष्ठ व्याधि और वो वो भी गलित कुष्ठ, और उसके साथ जो बहुत सुंदर होते हैं वो तो अगर व्यक्ति सुंदर नहीं हो तो उसकी तरफ देखते नहीं, और उसको गलित कुष्ठ हो गए। तो ये सुन के सहमा गई। लेकिन जो सांडिल ने जो सेवा किया था वो सेवा का इतना दबाव था उसके ऊपर, तो एक दिन पहले तो वो मना कर दी, लेकिन फिर भी सांडिल ने अपना सेवा बजाय रखा और एक दिन वो ठीक है आ, मैं तो वहाँ नहीं जाऊँगी क्योंकि ये अगर प्रचार हो जाएगा कि वेश्या ने उसके पास गया है कुष्ठ व्याधि के पास, तो वेश्या के पास फिर से कोई नहीं आएगा। और उन्होंने एक शर्त रखा कि मैं दिन में नहीं जाऊँगा, दिन में ये कार्य नहीं होगा, रात में होगा, और तुम अपने पति को लेके यहाँ आओ। तो जब सांडिली गई अपने पति को लेने के लिए, यहाँ पे एक शिक्षा देखिए, कितना भयंकर व्याधि हुआ है, कुष्ठ व्याधि, और शरीर से जो मांस जो है गिर जाता है, चर्म गिर गया है, नाखून गिर जाता है, लेकिन इतने भयंकर व्याधि होने के बाद भी शरीर में कितना विकार है, वासना कितना प्रबल है। जो व्यक्ति, इसलिए चाहे कुछ भी हो, ये वासना सिर्फ शुद्ध भक्त के अनुग्रह से ही कभी जीवन से, हृदय से दूर हो सकता है। मुख्य विषय तो यही है। तो उसी समय एक घटना हुआ उसी प्रतिष्ठानपुर में कि उस प्रतिष्ठानपुर में मांडव्य ऋषि का आश्रम था और राजा के यहाँ चोरी करके कुछ चोर मांडव्य ऋषि के आश्रम में ही घुस गए। और जब सिपाहियों ने वहाँ ढूंढा तो चोरों के साथ मांडव्य ऋषि को भी पकड़ लिया और सबको सूली में बिठा दिया गया। तो जब ये सांडिली अपने पति को लेके आ रही थी तो मांडव्य ऋषि जो है सूली पे बैठे थे। तो बहुत बेचैन थी, रात का समय था, उसको अच्छा से दिखता भी नहीं था। तो जैसे ही ला रही थी, उसके उनको पति को सिर में ढोके वो ला रही थी, उनका पति का शरीर जो है मांडव्य ऋषि के पैरों में टकरा गया। तो जैसे ही टकरा गया, मांडव्य ऋषि में तो ध्यान, मांडव्य ऋषि तो ध्यानस्थ थे भगवान के ध्यान में। जब ध्यान टूटा और बाह्य स्थिति में आए तो उनको प्रबल जंत्रणा हुआ। तो इसीलिए बेचैन हो गए मांडव्य ऋषि और उन्होंने साप दे दिया कि जो कोई मुझे इतना भयंकर पीड़ा दिया वो काल सूर्य उदय नहीं देख पाएगा। जब ये बात सांडिली ने सुना, वो तो एकदम पति पति को सुख देने के लिए, पति का इच्छा पूर्ण करने के लिए वो जा रही थी। अब फिर से एक विघ्न आ गया।
तो एक तरफ एक ऋषि का तपोबल और दूसरी तरफ एक सती नारी का सतीत्व। देखिए इस जगत में भगवान ने कैसा दृष्टांत प्रस्तुत किया। मानव समाज में ये इतिहास जुग जुग तक गाया जाएगा। तो <clears throat> सांडिली जो है उन्होंने अपने सतीत्व को बल लगाया। उसने कहा अगर जीवन में मैं अपने पति के सिवा कोई परपुरुष को नहीं सोच, मन में भी मैंने सोचा नहीं, तो काल सूर्य उदय नहीं होगा। जब ये बात उसने कह दिया, महाराज श्री तो बड़ा विनोद करते हैं। महाराज श्री बोलते हैं कि सब लोग घड़ी देखने लगे सूर्य उदय क्यों नहीं हो रहा है, और सब लोग सोचने लगे आज जिन लोगों को मंगला नहीं उठना है तो वो बहुत खुश हो गए। तो सूर्य उदय नहीं हो रहा था, लेकिन सब देवताएं जो हैं तीन देवों के पास गए, ब्रह्मा जी, शिव जी और भगवान विष्णु के पास गए तीनों देव। कोई कोई पुराण में इस इस चरित्र को भिन्न रूप से वर्णन किया गया है। कोई कोई जब ये तीनों देव अनुसया के पास भेजी हैं, लेकिन Chaitanya चरितामृत में महाप्रभु जो भाव को आस्वादन किए हम उसी भाव का ही यहाँ लेंगे। इसमें कविराज Goswami लिखते हैं, कुष्टि कहाँ पे है, कुष्टि विप्र रमणी पतिव्रता शिरोमणि, हाँ कुष्टि विप्र रमणी पतिव्रता शिरोमणि पति लागी कैल वेश्यार सेवा स्तंभिल सूर्यर गति जियाइल मृतपति तुष्ट कैल मुख्य तीन देवा। तो ये जो कुष्टि विप्र की रमणी है सांडिल जो है, उन्होंने जब सूर्य उदय नहीं हुआ तो तीनों देव श्री ब्रह्मा जी, श्री शिव जी और श्री भगवान स्वयं उनके सामने प्रकट हो गए। तो भगवान ने ही सांडिली को कहा कि देखो सांडिली, तुम एक काम करो, तुम सूर्य को उदय होने दो, सूर्य उदय हो जाने दो, और मैं तुमको वचन देता हूँ तुम्हारा पति जी जाएंगे। तो सांडिली ने ये बात को स्वीकार किया और सूर्य उदय हुआ। जैसे ही सूर्य उदय हुआ और कौशिक ब्राह्मण का शरीर नष्ट हो गया। लेकिन भगवान की जो मंगलमय दृष्टि है, <clears throat> महाराज श्री दसम स्कंद में कहते हैं एक जगह पे जहाँ पे Krishna बलराम Mathura में प्रवेश कर रहे हैं, और भगवान की दृष्टि जो है, भगवान भगवान शब्द का अर्थ में महाराज श्री ये भाव व्यक्त करते हैं। भगवान ने जब दृष्टि दिया Mathura के नगर में, कई बूढ़े, कई जब कई कई लोग Mathura में जुटे थे भगवान को देखने के लिए Krishna, क्योंकि ये प्रचार ही हो गया था कि Krishna स्वयं भगवान है, तो लोग भीड़ लगा के जुटते थे भगवान को देखने के लिए। और भगवान का दृष्टि जहाँ पे पड़ता था तो पहला ये चमत्कार हुआ, Mathura के जितने बूढ़े थे वो जवान हो गए। तो महाराज श्री कहते हैं कि जो अपने आप को भगवान कहते थे उनको बूढ़े लोग को देखना, वृद्ध मतलब जरा एक तो कितना भयंकर है। हमारे यहाँ एक बुजुर्ग भक्त है, मैं बोलता हूँ बाबा आप थोड़ा सब्जी खाइए जब फिस्ट होता है। मेरे को बोलते हैं जब तुम बूढ़ा बनोगे तब तुमको पता चलेगा कि मैं क्यों नहीं खाता हूँ।
ये भगवान किसी को वार्धक्य, मैं तो चाहता हूँ कि तुम <laughs> जवानी होते होते भी भगवत धाम चले जाओ, वो ऐसा बोलते, किसी को वार्धक्य का कष्ट ना आए। तो भगवान की दृष्टि से, मंगलमय दृष्टि से सभी वृद्ध जवान हो गए। ये भगवान की दृष्टि की महिमा। महाराज श्री एक शब्द कहते हैं, मृतक जीवावनी, <laughs> मतलब उनकी जो दृष्टि है मरे हुए को भी जिला देता है। कई चरित्र भागवत में ऐसे हैं, भगवान की दृष्टि पड़ने से। भगवान की दृष्टि क्या, भगवान के भक्तों की ऐसे शक्ति है। चित्रकेतु उपाख्यान में हम देखते हैं, नारद मुनि ने चित्रकेतु के मृत पुत्र को जीवन दिया और श्रीमन महाप्रभु ने श्रीवास पंडित के पुत्रों को भी जीवन दिया। ये भगवान की विशेषता है। तो भगवान ने कौशिक ऋषि को जब देखा तो उनके फिर से प्राण आ गए। तुष, तुष्ट कैल मुख्य तिनि देवा। <clears throat> तो ये सती नारी का ये जो चरित्र है, ये श्री जी उद्धार उद्गार कर रहे हैं कि वास्तव में जो प्रीति है वो क्या है। राधा रानी का जो भगवान के भाव प्रतिभाव है वो हम सुनेंगे। ये तो जागतिक भाव को राधा रानी कह रही हैं। आप ये मत सोचिए कि वो सांडिली थी जो जो इसने ये काम किया। यही व्रज की बात है। ये गिरिराज के सामने, ये पास में, यहाँ से सिर्फ बीस किलोमीटर, बीस किलोमीटर की दूरी है। महाराज श्री एक सत्य घटना कहते हैं। और <clears throat> यहाँ पे एक गांव है पलसो। पलसो गांव में एक बीस साल मुश्किल से होगा ये चरित्र, एक नारी थी, उसके पति को कैंसर हो गया। और उस जमाने में कैंसर का कोई ट्रीटमेंट नहीं था इतना, मतलब, और ब्रज में वो भी। तो उसने बहुत प्रयास किया और बहुत जितना जैसा भी हो सके, और बहुत सारे साधुओं के पास गया, जो भी हो सब प्रयास किया, लेकिन कैंसर मतलब मौत तो अनिवार्य था। तो डॉक्टर ने डेट दिए था, दे दिया था कि कब उनकी मृत्यु होगी। लेकिन उस जो औरत थी उसको देख के पता चलता था कि ये ज़रूर सती बन जाएगी, और सती तो अभी वो मतलब कानून तो ये नहीं होना चाहिए। तो उसके सास ससुर सब उसको समझाए, उसकी ननद भी समझाए, बेटी ऐसा मत करना नहीं तो परेशानी आ जाएगी। और यहाँ तक कि पुलिस भी आ गया जब वो समय आया ऐसा। तो जैसे आज का मौसम है वैसा ही मौसम था, मतलब सूर्य भी नहीं था। तो उसके पति का जब देहांत हो गया, सुनिए ये गाथा, ये कोई कपोल कल्पित गाथा नहीं, ये ब्रज का सत्य घटना है। बहुत श्रद्धा और विश्वास के साथ इसको सुनना चाहिए। देखिए जगत में आज भी ऐसे दृष्टांत है और हो रहे हैं, ये भयंकर समय में। उसका पति का जैसा ही देहांत हुआ, और उसके ब्रज में तो घर के सामने ही दूरी पे ही जला लेते हैं, यहाँ पे विशेष ये नहीं है। लेकिन जो सब नियम होता है, जब पति चले जाने के बाद सधवा नारी जो होता है, उसका जो हमारे वैदिक प्रथा के अनुसार जो नियम है वो सब होता है। लेकिन वो जो पत्नी थी वो ना अपनी मांग से सिंदूर पोछी और ना अपनी चूड़ियों को उतारी, वो वैसे ही खड़ी रही। और जैसे वो विवाहित समय में जैसे जो सब जैसे कपड़े पहनते हैं, जो रिवाज है माताएं जानते हैं, उसी रिवाज में वो उस दिन बैठी और जैसे ही उसका पति का, जैसे पति का संस्कार हुआ, जल गया शरीर, आग बुझ गया पूरा, सबके सामने देखते ही देखते ऐसा ही मौसम था, वो सीधा गई अपने पति जहाँ पे जलाए गए थे वहां पे बैठी और उसके शरीर में आग लग गया। उसका ऐसा भाव था। और आज ब्रजवासी उस वो जगह पे एक मंदिर बने, महाराज श्री अक्सर वहाँ जाया करते थे, तो एक बार हमें भी जाने का सौभाग्य मिला था। तो ये है अमर गाथा भारत, ये भारत भूमि है और इस भूमि में ऐसे घटनाएं होती ही रहती हैं और ये दृष्टांत जीव को प्रेरणा देता है कि आदर्श का क्या महिमा है। लेकिन Radha रानी का जो भाव है वो सुनिए। अभी <clears throat> अभी बोलते हैं कि Radha रानी कहती हैं, अच्छा, सखी है सुनो मोर मनेर निश्चय, मेरा निश्चय क्या है, ये उद्गार करने के बाद बोलते हैं सखी मेरा मेरा निश्चय क्या है आप सुनो। किबा अनुराग करे किबा दुख दिया मारे, मोर प्राणेश्वर Krishna अन्य नय, छाड़ी अन्य नारीगण मोर बस तनु मन, मोर सौभाग्य प्रकट करिया तासावरे देन पीड़ा आमसने करे क्रीड़ा, सेई नारीगणे देखाया, किबा तेह लंपट सठ दृष्ट सकपट, अन्य नारीगण करी साथ, मोरे दिते मन पीड़ा मोर आगे करे क्रीड़ा, तबु तेह मोर प्राणनाथ। ये पूरा रास पंचाध्याय का ही जो गोपी गीत का जो स्वभाव है, श्री जी और महाप्रभु इसको आस्वादन कर रहे हैं। Radha रानी कहती हैं कि मैं जानता हूँ मेरे प्रियतम जो है वो लंपट है, उनको उनको अन्य गोपियों के साथ भी वो विहार करते हैं, तो वो जो मेरे जो प्राणनाथ है मैं जानता हूँ वो कभी कभी मेरे को भी सौभाग्य देते हैं और कभी कभी मुझको प्राणेश्वरी बोलते हैं, तुम Radha हे श्री राधिके मैं तुम्हारे बिना जी नहीं सकता हूँ, इस तरह से बोलते हैं। लेकिन कभी कभी मुझको छोड़ भी देते हैं और छोड़ के दूसरे गोपियों के साथ भी वो विहार करने लगते हैं। लेकिन हे सखी मेरा निश्चय वो जो कुछ भी है वो मेरे प्राणनाथ है और मेरा जो है मैं उनको समर्पित करके कैसे उनको सेवा करूं। अगर मैं ये सुनूंगा कि वो किसी दूसरे गोपी को पसंद करते हैं तो मैं उसके जाके मैं उसका सेवा करूंगा, उसको सेवा करके उनको प्रसन्न करूंगा और ताकि वो प्रियतम को खुशी कर सके। ये है श्री जी का भाव। जे नारी रे वांछे Krishna तारे रूपे सतृष्ण, तारे ना पाए हय दुखी, मुई तारे पाए पड़ी लया जाए ताके तारे धरी, क्रीड़ा करे तारे करे सुखी। तो <clears throat> एठी इसमें बोलते हैं जे Radha रानी बोलती है जो अपने सुख का वांछा करता है उसको प्रीति नहीं कहते हैं। तो इसलिए श्री जी का उद्गार ये है और Srila Prabhupada इसी भाव को एक जगह दसम स्कंद के एक श्लोक में बोलते हैं कि there is no love in this material world. यहाँ पे वास्तव में प्रेम नहीं है, यहाँ पे उसका जो विपरीत भाव है, यहाँ पे काम है। तो वास्तव में प्रेम जो है वो भगवान के प्रति होता है। जीव जब जो जब उसका मन शुद्ध हो जाता है और जो शुद्ध हृदय से वो गुरु वैष्णव के, भगवान के शुद्ध भक्त के कृपा से भगवान के प्रति आकर्षित होता है, उसके हृदय में जो आनंद होता है उसको कल्पना नहीं किया जा सकता है। और वो सब श्री जी की भाव से, श्री जी की कृपा से उदय होता है हृदय में। तो ये गौड़ीय संप्रदाय में अभी तो समय हो गया है, एक ही चरित्र कह के मैं अपनी वाणी को विश्राम दूंगा। इस संप्रदाय में जैसे कोई धनी व्यक्ति का लड़का हो तो वो स्वाभाविक एक ऐश्वर्यमय जीवन व्यतीत करता है। अगर वो बोले नहीं मेरा अधिकार नहीं है तो ये तो हास्यास्पद बात होगा। तो जैसे पिता का संपत्ति है, कोई खाने को नहीं पा रहा है तो वो मलाई खा रहा है घर में बैठ के, तो ये उसका भाग्य है कि वो पूर्व जन्म में ऐसा कुछ काम किया है, वो धनी घर में जन्म है। उस तरह से चाहे वो कितना भी नालायक हो, उसको रहने खाने के लिए तो जीवन में कभी समस्या नहीं होगा। उसी तरह से हमारे आचार्यों ने इतना इस भाव को आस्वादन किया है और इतना इतना इस चीज़ को दिया है कि इस चीज़ में हमारा स्वाभाविक अधिकार है। तो अगर हम कहेंगे नहीं हमारा अधिकार नहीं, लेकिन फिर भी हमारा स्थिति कुछ भी हो, ये भाव को सुनने का हमारा और कहने का ये हमारा जो जैसे बोलते हैं Prabhupada सोल, हमारा ये पूरा हमारा अपना ही प्रॉपर्टी है। रघुनाथ Das Goswami ने अपने विलाप कुसुमांजलि और अपने <clears throat> आनंद मंदाख्य स्तवराज में एक स्तुति लिखा है श्री जी के प्रति। स्वकुंड तव लोलाक्षी सप्रियाया सदास्पदम अत्रैव मम संवास यहैव मम संस्थिति। हे श्री जी, आप मुझे सिर्फ इतना कृपा कीजिए, मेरा ये शरीर, मेरा ये मन आपके ये Radha कुंड को छोड़ के कभी अन्यत्र ना जाए। और यहाँ तक भी कहा है, ये कोई बोल सकता है अतिरंजित है, लेकिन ये आचार्यों का निष्ठा है, उनका भाव है। यहाँ तक कि कहते हैं नरोत्तम Das ठाकुर एक पद में, रघुनाथ Das Goswami कहते हैं कि अगर Krishna मुझको बुलाएं, कुछ आदेश दे, तब मैं उनको पहले ये प्रश्न करूंगा कि आप, मैं देखूंगा कि वहाँ वो अकेले हैं कि आप उनके साथ हैं। अगर आप उनके साथ नहीं हैं तो मुझे उन Krishna के पास नहीं जाना है, क्योंकि बहुत सारे भाव इसमें लिखे हैं। क्योंकि भगवान जो है ब्रज में उनको धीर ललित कहा गया है। बहुत सारे भावों को रघुनाथ Das Goswami ने प्रस्तुत किया है और उन्हीं भावों को Bhaktivinoda ठाकुर ने अपने पदों में लिया है। Bhaktivinoda ठाकुर कहते हैं जो Radha रानी के बिना Krishna को पूजा करते हैं, जो Radha रानी के बिना Krishna को आराधना करते हैं, वो कपटी व्यक्ति है, वो लंपट है, वो वास्तव में भगवान Krishna का भजन का जो विधि है उनको मालूम नहीं और वास्तव में भगवान की पूर्ण कृपा से वो वंचित हो जाते हैं। यहाँ तक Bhaktivinoda ठाकुर ने लिखा है अपने भजन। तो तो एक चरित्र है श्री जी जो है अपने संप्रदाय को कैसे कृतार्थ किए हैं। तो ये घटना है टेर कदम में, जब रूप Goswami ग्रंथों का रचना कर रहे थे वहाँ पे, तो महाप्रभु के आदेश से ब्रज में रह के लीलास्थलियों का ठाव करना और ग्रंथ का रचना करना, श्री विग्रह का प्रतिष्ठा करना, हमारे Goswami लोग ये कार्य करते थे। तो एक दिन सनातन Goswami जो है अक्सर रूप Goswami के पास जाया करते थे और बड़े भाई हैं और गुरु ज्ञान में रूप Goswami उनको देखते थे। तो जब सनातन Goswami आए, सनातन Goswami के बारे में रघुनाथ Das Goswami ने विलाप कुसुमांजलि में एक श्लोक लिखा है कि सनातन Goswami का व्यक्तित्व कैसा है। वैराग्य जुग भक्ति रसम प्रपन्ने अपायमानम ज अनभिप्सु अंधम कृपाम्बुधि ज परदुखे दुखी सनातनस्तम प्रभु आश्रयामि। इनका जो वैराग्य है, महाप्रभु के भक्त लोग जो वैराग्य है, लेकिन सनातन Goswami का जो वैराग्य है वो अपने चरम सीमा पे था। तो जब रूप Goswami ने सनातन Goswami को देखा, देखते ही रूप Goswami के अंदर एक तो बड़े भाई थे और उनका जो क्षीणकाय तनु था, वो शरीर था, उनको देख के कुछ अच्छा खिलाने का मन में भाव आ गया। लेकिन कविराज Goswami ने एक पद में लिखा है कि हमारे जो Goswami हैं वो कभी भी, ये बात तो हम कभी सुन नहीं सकते और कल्पना भी नहीं कर सकते, हमारे Goswami लोग ने कभी भी जिह्वा में रस का आस्वादन ही नहीं किया। अच्छा प्रसाद क्या होता है, जब महाप्रभु के आदेश उनको मिला तब कभी भी उन्होंने अच्छा प्रसाद लिया ऐसा कोई कभी सुना नहीं है। और जो कोई भी महा Vrindavan से श्री क्षेत्र जाता था, पुरी जाता था, तो जब भी वो पहुंचते थे तो सभी गौड़ीय भक्त लोग एक ही बात पूछते हैं, Vrindavan হইতে যদি আছে आए कोन जन, तबे पूछे महाप्रभुर भक्तजन कैसे आछे तहा मोर रूप सनातन। महाप्रभु बोलते हैं मेरे रूप सनातन वहां कैसे हैं, कैसे तारा भजन, वहां पे कैसा भजन करते हैं और कैसे उनका जीवनचर्या है। और वैष्णव लोग कहते हैं शुष्क रोटी चना चुबाए भोगो परिहरि, ये उनका जीवन है। लेकिन ये एक विशेष व्यतिक्रम है जहाँ पे रूप Goswami ने सनातन Goswami का शरीर देख के उनका मन व्याकुल हो गया और उनको कुछ अच्छा खिलाने का जब मन में भाव आया तो खीर खिलाने का भाव आया। लेकिन थे विरक्त संत, वहाँ पे कुछ जुगाड़ भी नहीं था। तो जैसे ही मन में ऐसा भाव आया तो वो सोचे कहाँ पे जाऊंगा, माधुकुरी करते हैं Goswami लोग, कई घरों से भिक्षा लाते थे। तो टेर कदम के पास जैसे ऐसा सोच रहे हैं तो उसी समय एक ब्रज की लाली आई, छोटी सी लाली, और बोले बाबा तो हमारे घर में, ब्रज भाषा में तो बहुत सुंदर है, लेकिन आ, हमारे घर में एक नया बछड़ा आया है तो आज पहली बार हम दूध लेंगे। तो माँ ने बोला कि बाबा को आज मेरे माँ ने खीर पकाई है और तुमको दे आने के लिए बोला है। ये सुन के ही रूप Goswami रोमांचित हो गए। और vrindavan तो जब यहाँ पे सब चिन्मय धाम है, सभी वृक्ष कल्पतरु हैं, जो भाव प्रकट होता है हृदय में तुरंत ही पूर्ण करता है। हम जैसे तुच्छ जीवों का इच्छा भी तुरंत पूर्ण हो जाता है, तो महाभागवतों का क्या कहना है। तो रूप Goswami रोमांचित हो गए और सनातन Goswami के साथ चर्चा करने के बाद रूप Goswami ने बोला, लाली तुम यहाँ पे रख लो, हम बाद में लेंगे। और जब वो लाली चली गई, जब बाद में प्रसाद पे आया, जैसे ही सनातन Goswami ने वो खीर का प्रसाद मुंह में लगाया तो शरीर में अष्टसात्विक विकार हो गए, रोमांचित हो गए सन, सनातन Goswami. और सनातन Goswami ने तुरंत ही समझ लिया कि ये दिव्य चीज है और तुरंत ही प्रश्न पूछा, हाँ ये तो, और रूप Goswami का भी वही भाव है, दोनों दोनों के हृदय में ऐसा भाव हुआ। तो सनातन Goswami ने बोला, देखो रूप, ये कोई साधारण किसी ब्रजवासी का नहीं, कौन वो लाली है, चलो ढूंढते हैं। तो जैसे ही वहाँ पे जितने, वहाँ पे तो ज़्यादा जन वसति नहीं था, लोग ज़्यादा लोग नहीं रहते थे, जितना भी घर था सभी घर में जाते थे। क्योंकि सनातन Goswami का एक चरित्र में एक विशेष बात लिखते हैं नरहरि सरकार ठाकुर कि सनातन Goswami का अपना जीवन का एक नियम था, वो हर रोज दो घंटे से ज़्यादा ब्रजवासियों के साथ अपने परिवार के बारे में उनके वो बात सब सुनते थे। इसीलिए प्रत्येक ब्रजवासी जो है सनातन Goswami को बाबा कहते हैं। जो अभी आते हैं गुरु पूर्णिमा जो है ब्रज में, उसको मढ़िया पूर्णिमा बोलते हैं। ब्रज भाषा में मढ़िया मतलब मुंडन होना। सनातन Goswami को ब्रजवासी अपने परिवार का सदस्य मानते थे, इसीलिए सनातन Goswami ने जब अप्रकट हुए तो सबने मुंडन कर लिया था। अपने परिवार के लोग जैसे अप्रकट होते हैं, मुंडन होते हैं व्यक्ति, श्राद्ध करते हैं, तो इतना प्रेम था उनके प्रति, क्योंकि सनातन Goswami सबके घर में तुम्हारे लाली का शादी हुआ कि नहीं, कैसा अब चल रहा ऐसा। और सनातन Goswami कहते हैं कि ब्रज में ये बात करना बाहर रह के, बाहर के भक्ति करने से कई गुना जो फल प्रदान करता है ब्रजवासी। इसीलिए सनातन Goswami के प्रत्येक घर के बारे में पता था। और कोई लाली, वो लाली बोली मैं अपने ससुराल से आई हूँ, को ना ऐसा कोई भी दृष्टांत था, कोई ब्रजवासी की लाली ससुराल से आई नहीं थी और किसी का भी वहाँ पे गाय मतलब जो दूध दे बछड़ा नहीं दी थी। तो सनातन Goswami को ये समझने में देरी नहीं हुई कि कौन आई थी। तो श्री जी ने ही अपने हाथों से खीर बना के लाई थी और सनातन Goswami ने रूप Goswami को बोला कि आज के बाद ऐसा इच्छा भी मत करना, क्योंकि हम जो आए हैं उन प्रिया प्रियतम को सुख देने के लिए, सेवा मोरो होए मोरो होए दासी अभिमान। तो उस उसी भाव में हमारे आचार्य लोग भजन करते थे, हमें सुख देना है। और यहाँ तक कि Radha कुंड में ये भाव है, यद्यपि ये भाव बहुत Radha कुंड में प्रसिद्ध है। रघुनाथ Das Goswami जब भजन करते हैं तब रघुनाथ का तो क्षीण का शरीर था, तो Radha कुंड जो क्षेत्र है वो तो जंगल से घिरा हुआ था, तो बाघ आते थे Radha कुंड में जल पीने के लिए। लेकिन रघुनाथ Das Goswami जो Radha कुंड पे तट पे बैठ के जब तीव्र भजन करते और उनका जो विरह है रघुनाथ Das Goswami, और रघुनाथ Das Goswami का जो निष्ठा है, विलाप कुसुमांजलि में श्री जी ने प्रश्न किया है एक टीकाकार ने, तो श्री जी प्रश्न करते हैं, मैं इसलिए बोल रहा हूँ इसको सुन के हम कभी ये स्थिति का कल्पना नहीं कर सकते, लेकिन ये सुन के एक मन में भाव आ जाता है कि कभी हमारे जीवन में ऐसा दिन कब आएगा। श्री जी प्रश्न करते हैं, देखो रघुनाथ, ये जगत में विष्णु <clears throat> स्वार्थ गति ही विष्णु, विष्णु ही जीव के स्वार्थ है, ये बात कुछ लोग जानते हैं, भगवान विष्णु ही जीव के आराध्य हैं, ये बात कुछ लोग जानते हैं, लेकिन हमारे जो प्रियतम हैं Krishna, इनको जानना बहुत कठिन है। लेकिन फिर भी माध्वाचार्य आदि आचार्यों ने ये उनकी उपासना का प्राकट्य किया है इस जगत में, धरातल में। लेकिन मेरा, मुझे कोई जानता है ये मैं नहीं जानता हूँ। मुझे अपना इष्ट मानकर तुम्हारे मन में ये भाव कैसे आया कि किस तरह से तुम ये निष्ठा में पहुंच गए? तो मैं इसीलिए बोल रहा हूँ कि हम vrindavan में रह के जो कुछ भी पढ़ रहे हैं या जो कुछ भी कर रहे हैं, ये भूमि के प्रति हमारा बहुत गौरव भाव रहना चाहिए। तो रघुनाथ Das Goswami ने कहा कि हे प्रिया जी, जैसे ही मैं ये आपके vrindavan का रज का स्पर्श किया और जैसे ही मैंने आपके ये Radha कुंड का दर्शन किया, उसी समय से मेरा मन में, मेरा मन जो है आपके प्रति आकर्षित हो गया। और मैं आपके सिवा, हे किशोरी जी, मैं आपको सत्य करके कहता हूँ, अगर आज आप मुझे दर्शन नहीं देंगे तो आप दोबारा कभी ये रघुनाथ का शब्द नहीं सुनने, मेरा प्राण ही चला जाएगा। अंतिम श्लोक में इसीलिए रघुनाथ Das Radha कुंड को रा, जो रागमय भजन है उसका यज्ञ स्थल कहा गया है। और रघुनाथ Das Goswami ने कुछ फूल या फल से सेवा नहीं की, रघुनाथ Das Goswami ने अपनी आंखों के आंसुओं से Radha Radha रानी के चरणों में पुष्पांजलि दिए हैं। तवैवास्मि तवैवास्मि न जीवामि त्वया विना इति विज्ञाय देवी त्वाम नयमाम चरणांतिकम। हे प्रिया जी, हे प्रिया, हे प्रिया जी, मैं आपका हूँ, मैं आपका हूँ, आपके बिना ये रघुनाथ का प्राण नहीं रहेगा। इसीलिए आप मुझे कृपा करके जो भाव Radha रानी ने रासपंचाध्याय में उद्गार किया था भगवान के लिए, हे प्रियतम आप मुझे दर्शन दीजिए, हा नाथ रमण पृष्ठ क्वासी क्वासी, वही भाव रघुनाथ Das Goswami ने ये भूमि के स्पर्श मात्र से उनके मुखारविंद से उद्गार किया। एक बात मुझे याद आता है, जब अमेरिका में Prabhupada जी का, इसी ये चरित्र के साथ मैं वाणी को विश्राम दूंगा, अमेरिका में जब Prabhupada जी का अंतिम समय था और Prabhupada जी ने भक्त लोगों को कह दिया था कि मैं अब नहीं रहूंगा और मुझे vrindavan ले चलो, तो तमाल Krishna महाराज जी को Prabhupada जी ने एक दिन बुलाया, सुबह का समय था, तो बोले तमाल you arrange In any way you arrange some some way और other way you arrange something so that I will I want to go to Vrindavan. तो Prabhupada जी कहते हमेशा कहते थे कि मेरा प्रत्येक मंदिर vrindavan है और इसी भाव से हम भक्त लोग रहते हैं जो कोई भी। लेकिन Prabhupada जी उसी समय तमाल Krishna महाराज जी ने हमारे आ, मेरे जो गुरु महाराज हैं श्री श्रीमद भक्ति स्वरूप दामोदर स्वामी महाराज जी को एक आ, पत्र भेजा और बोला कि आपको Prabhupada जी चाहते थे बहुत ढूंढ रहे, आप जल्दी आ जाओ। तो उस समय महाराज श्री लॉस एंजल्स में अपना पीएचडी कर रहे थे, तो इमीडिएटली वो तुरंत ही पत्र पा के आ गए। जैसे ही Prabhupada जी के रूम में गुरु महाराज घुसे तो महाराज जी बोलते हैं कि मैं कांप गया Prabhupada जी को देख के, क्योंकि Prabhupada जी का आप देखते हैं वीडियो में हम लोग, Prabhupada जी का शरीर जो बहुत क्षीणकाय हो जाता है। और Prabhupada जी बंगाली में महाराज जी के साथ बात की और उन्होंने कहा, स्वरूप आमार जीवन शेष होते अच्छे, हे स्वरूप मेरा समय बहुत कम है, मैं बहुत अभी कम समय रहूँगा, तुम ही आमा के, तो मैं हिंदी में बोलता हूँ, तुम कैसे भी करके मुझको vrindavan ले जाओ, और मुझे vrindavan का बहुत याद आ रहा है, मुझे Krishna बलराम के पास जाना है, गिरिराज जी के पास जाना है, मुझे व्रज याद आ रहा है। तो और ऐसा कहते ही Prabhupada फूट फूट के रोने लगे। तो सभी भक्त जैसे तमाल Krishna महाराज, भवानंद स्वामी महाराज, जितने भी महाराज Prabhupada जी के पास बैठे थे, Prabhupada एक बच्चे के तरह सबको हाथ जोड़ के बार बार बोलने लगे, I want to go to Vrindavan, मुझे vrindavan ले चलो। तो इसमें हम समझ सकते हैं, यद्यपि सभी Prabhupada जी ने जहाँ भी प्रचार किया, जहाँ भी भक्त लोग रहते हैं, वो vrindavan की भाव से भगवान Krishna की लीलाओं को सुनते रहते हैं। लेकिन Prabhupada जी भी एक आचार्य हैं, तो उन्होंने भी एक आचार्य के जो मर्यादा है उसको अपने जीवन चरित्र में दिखाया और इस vrindavan ब्रज की गौरव को उन्होंने भक्तों के सामने सम, मतलब एक समाज के सामने प्रस्तुत किया। और Prabhupada जी इसी vrindavan में आए और यहाँ पे उनका जो अंतिम समय, अंतिम लीला थी वो प्रकट किया। तो उन्हीं Prabhupada जी की कृपा से हम इस vrindavan में रह रहे हैं। और वैसे तो हमारा कुछ कुछ हमारा तो स्थिति बहुत खराब है, विषय में अब भी मन है, लेकिन उन आचार्यों की, उनकी जो धन है, उनकी संपत्ति से हम लोग आज जो कुछ भी, जितना भी कुछ बन रहा है, भक्ति कर रहे हैं। लेकिन हृदय से गंभीर आशा ये है, अभिलाषा है, और आप सभी वैष्णव सामने है, ब्रज का ब्रजभूमि है, गिरिराज जी का सानिध्य है। यहाँ पे जो भी अभिलाषा महाराज श्री कहते जो भी अभिलाषा किया जाता है वो जरूर पूर्ण हो जाता है। आशा ये है कि कभी हम निष्काम भाव से Srila Prabhupada के इस जो पवित्र जो परंपरा है, उस परंपरा में सच्चे हृदय से, ईमानदारी से कब हम गुरु वैष्णव के आदेश से सेवा करेंगे, वो सेवा भावना की प्रार्थना करते हुए Radha रानी के इस मंगलमय चरित्र को मैं विराम देता हूँ।
श्री राधाष्टमी महोत्सव की जय, Radha श्याम सुंदर ललिता विशाखा देवी की जय, Srila Prabhupada की जय, गौर प्रेमानंदे।